देश की आज़ादी के 75 वर्स पूरे होने के अउसर में अमरित महत्सों मनाया जा रहा। से ही लोग आज़ादी के जस्न में डूबे हैं। 15 अगस्त से एक दिन पहले सुरू हुई यह सजावट बताने के लिए काफी है कि लोग कितने उत्साहित है। चौक चराहों पर आज़ादी के अमरित महत्सों को लेकर बड़े बड़े तिरंगा लगाए गया है। पूरा निर्सा विधान सभात तिरंगा में हो गया है। ऐसा लग रहा है कि जस्नी आज़ादी को मनाने के लिए खास तयारी की गई है। निर्सा विधाय का पड़ना से इन गुपता ने इस मौके को एतिहाउसक बनाने के लिए पूरे चिरकुंडा के सही चौक परिकिस फीट का तिरंगा फहराया। और कहां कि जिस तरह माने प्रधान मंतरी जीने तिरंगे को वैस्विक गौरों का सम्मान दिनाने के लिए बीड़ा उठाया है। उसे आगे बढ़ाते हुए आज़ पूरा निर्सा विधान सभा तिरंगा में हो गया है। लोग आज़ादे के अमरित महतस्वा में सरयबूर हो गया और इस पल को यादगार बनाने में अमन सिंग द्वारा भव्वे तिरंगा यात्रा निकाला गया। सैकलों की संख्या में लोग इसा भ्यान को सफल बनाने में जुटे हुए हैं। यह भारत वर्ष के लिए एक सूप संकीत है। खेर से हमें लोग 15 तर अब लोगों के हरहर किरंगा घरहर किरंगा बहुत पर गणा पूरा आ है। कि अध्या निकाला है यादो फटी परभाद है। अम्ली हमें भी सभागे मिला। खुआ कि प्रग्राम में आए आपने आपने साली मौसूस कर रहे हैं। ये आन, बान, सान, किरंगा के थेंडा के मीचे उन्हें कोटी-कोटी नमन करते हैं, परणाम करते हैं। परणाम के सुभवसर पर लगातार 12 तारीक से यहां वैदल जूरूस निकाल रहे हैं। नगर परिसाज से लेके चिर्कुंडा चोग, चिर्कुंडा चोग से ठाना, ठाना से लेके एकदम रानी सती मंदिर तर्च। 12 तारीक, 13 तारीक, आज 14 तारीक, 14 तारीक को आज मी हमारे खेतर में पूरा जिरंगा यात्रा, सुभा यात्रा रेजी निकला था। और हमें गर्भ है कि आज साई जोग में, एके स्विट का आज घंडा तोलन करके हम लोग गर्भाविक महुर्द मासूश कर रहे हैं।